वेल्कम टू नई सुभा कहानिगर नई सुभा टेल्स प्रिड्यूस बाइ अनम तारिक वोईस अवर बाइ रहीमा अस्तलामु अलेकुम प्यारे बच्चों अमीद है आप सब ठीक ठाक होंगे मेरा नाम है रहीमा और आज हमारी कहानी का नाम है नादान की दोस्ती तो चलिए हम शुरू करते हैं अपनी आज की कहानी एक जंगल में एक साफ खाने की तलाश में घूम रहा था पास में बंदर बैठा देखकर साफ ने फोरन से बंदर को पकड़ लिया और बंदर जोर जोर से चीखने लगा वही पास में एक किसान खेतों में काम कर रहा था बंदर की चीखने की आवाज सुनकर किसान भागता हुआ जंगल में गया और देखा किसाफ ने बंदर का खूब जोर से पकड़ा हुआ है किसान के दिल में बंदर के लिए रहम आया और जैसे तैसे करके किसान ने बंदर को छुड़ा लिया उस दिन से बंदर किसान का बहुत फिर्माबरदार हो गया बिलकुल वफदार दोस्तों की तरह अब बंदर किसान की हर काम में मदद किया करता था और जब किसान सोता था तो बंदर उसकी हिफाज़त किया करता था और मक्या वगेरा उड़ाया करता था एक दिन गाउं के किसी समशदार शख्स ने किसान से कहा देखो सहाब बंदर की दोस्ती अच्छी नहीं वो एक नादान और शरार्ती जानवर है किसान ने जवाब दिया सहाब आप अपनी नसियत अपने पास रखें मुझे बंदर पर पूरा एतमाद है एक दिन जब किसान सो रहा था तो बंदर हमेशा की तरह किसान के उपर से मक्या उड़ा रहा था लेकिन एक मखी थी जो बार-बार किसान के मूँपर आकर बैट जाती थी बंदर उडाता वो फिरा जाती और ऐसा कहीं बार हुआ बंदर ने खुसे में आकर किसान के मूँपर पत्थर बार दिया अब मखी तो मर गई लेकिन किसान भी शदीद जखमी हो चुका था और अब किसान को उस शक्स की नसिहत याद आई और किसान ने बंदर को वापस भेज दिया तो बच्चों हमें इस कहानी से ये सबक मिलता है कि हमें अपने बड़ों की नसियोतों पर अमल करना चाहिए मतलब उनकी बात मालना चाहिए ताकि हम किसी नुक्सान से बच सकें नई सुभा की कहानी घर में अब तक के लिए इतना ही मिलते हैं अगली कहानी के साथ तब तक के लिए अल्लहाफेद